कहानी के चौथे भाग को देखने से पहले कहानी के पिछले भाग को देखना बिल्कुल मत भूलिएगा। उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी और साथ में comment बॉक्स में पिन भी कर दूंगी, आप वहां से भी जाकर देख सकते हैं। अगस्त्य सानवी को बोल रहा था कि अगर तुम्हारे मुंह से ना ना के जगह हाँ हाँ ना बुलवा दिया ना तो मेरा नाम भी अगस्त्य रावत नहीं। सानवी सामने देखते हुए बोली, मंडप में देख रहे हो जिसकी शादी हो रही है, मेरे भाई हैं, किसी और से प्यार करते थे लेकिन आज उसे भुला कर किसी और से शादी कर रहे हैं। ये मेरे लाइफ का मेरे लिए सबसे बड़ा एग्जाम्पल है और इसे देखकर भी अगर मैं ना सीखूं तो फिर मेरे जैसा बेवकूफ़ कोई हो ही नहीं सकता। अगस्त्य बोला, मतलब इसलिए तुम ना बोल रही हो? सानवी बोली, नहीं, मुझे ना तो किसी से कभी प्यार हुआ और ना ही कभी होगा, क्योंकि बचपन से सिर्फ एक ही चीज़ सीखा है, प्यार जैसा कुछ होता ही नहीं। ये सिर्फ फिल्मों तक ही सीमित होता है क्योंकि वो रियल नहीं होता। और अब मेरा भी यही मानना है तो शादी मैं अपनी फैमिली के मर्जी से करने वाली हूँ और मैंने मम्मी को प्रॉमिस किया है दो साल बाद मैं उनके पसंद के किसी भी लड़के से शादी कर लूँगी। तो इन सब बातों का कोई मतलब है ही नहीं, इसलिए मैंने तुमसे पहले ही बोल दिया है, फालतू में इन सब के चक्कर में मत पड़ो और आगे बढ़ो। बहुत सारी लड़कियां तुम्हें मिल जाएंगी जिसके साथ तुम अपनी पूरी लाइफ अच्छे से जी सकते हो। मेरे ऊपर टाइम वेस्ट मत करो। अगस्त्य उसका हाथ पकड़ते हुए बोला, देखो मेरी तरफ क्या दिखता है, तुम्हें सच में मैं भूल पाऊंगा तो ठीक है। आज से अगर दस साल बाद भी तुम्हें मुझे देखने का मन हो तो आ जाना, किसी घाट पर वहीं घूमता हुआ मिल जाऊंगा मैं, लेकिन शादी करके नहीं, तुम्हारा इंतज़ार करते हुए। सानवी अपना हाथ छुड़ाते हुए बोली, पागलपन बंद करो अपना, इन सब से कुछ नहीं होने वाला। आनंद आते हुए बोले, सानू यहाँ क्या कर रही है और सब लोग कहाँ हैं? फिर अगस्त्य को देखते हुए बोले, तुम कौन हो और यहाँ क्या कर रहे हो? सानवी बोली, चाचू ये रजत के फ्रेंड है, वो कुछ डिस्कस कर रहे थे, बोलते हुए उठ गई। अगस्त्य भी उसके पीछे उठते हुए बोला, जी नहीं, एक और इंट्रोडक्शन है मेरा, प्यार करता हूँ मैं सानवी से और उसे मना रहा था कि वो भी मान जाए और एक्सेप्ट कर ले मुझे, खुश रहेंगे साथ में हम। आनंद उसका कॉलर पकड़ते हुए बोले, तुम मेरे सामने मेरी बच्ची को ऐसा बोलने की हिम्मत कैसे हुई है तुम्हारी? तुम उसे बहका रहे हो, जानते भी हो वो कौन है? वो अगस्त्य बोला, बिल्कुल पता है, और अगर कुछ ना भी पता हो तो भी वो मैं पता कर लूँगा। आनंद एक घुसा लगाते हुए थोड़ा तेज आवाज़ में बोले, रजत रजत। तब तक ताऊ जी और फूफा जी भी आ गए और आनंद को ऐसे अगस्त्य को पकड़े देखा तो सवालिया नज़रों से उसे देखने लगे। आनंद बोले, भाई साहब बहका रहा था हमारी सानवी को, वो अच्छा हुआ कि मैं आ गया, नहीं तो पता नहीं क्या क्या बोले जा रहा था।
अगस्त्य बोला, अरे बात तो सुनिए, ऐसे बिहेव क्यों कर रहे हैं जैसे मैं कोई चोर डाकू हूँ। आदर्श जी आते हुए बोले, क्या हुआ है? आनंद छोड़ो, ऐसे क्यों पकड़े हुए हो? बोल अगस्त्य को छुड़ाकर दूर किए। आनंद बोले, भाई साहब आप आप जानते नहीं हैं ये क्या बकवास कर रहा था। फूफा जी आनंद को समझाते हुए बोले, साले साहब अभी शांत रहिए, चलिए यहाँ से। सानवी चलो और सबको लेकर अंदर चले गए। अगस्त्य अभी भी वहीं खड़ा सोच रहा था क्या हुआ है अभी अभी उसके साथ, मतलब कुछ भी। सानवी ने घूमकर एक नज़र उसे देखा और सबके साथ आगे बढ़ गई। रजत उसे ढूंढते हुए आया तो अगस्त्य गुस्से में इधर से उधर घूम रहा था। रजत बोला, अगस्त्य क्या हुआ, कुछ हुआ है क्या? यार सॉरी, वो मैं थोड़ा बिजी था, लेकिन तुम इतने गुस्से में क्यों हो? अगस्त्य उसे घूरते हुए बोला, सबके सामने से लेकर जाऊंगा उसे और कोई मेरा कुछ बिगाड़ नहीं पाएगा, बता रहा हूँ मैं। ऋचा और कुणाल भी अब वहीं आ गए, लेकिन अगस्त्य को इतने गुस्से में देखे तो उन्हें भी कुछ समझ नहीं आया। ऋचा बोली, सॉरी यार, वो हम किसी काम में फंसे हुए थे, क्या हुआ है, सब ठीक तो है ना? अगस्त्य अब बिना किसी से कुछ भी बोले अंदर चला गया और चारों तरफ सानवी को ढूंढने लगा। शादी हो चुकी थी और अब विदाई की तैयारी चल रही थी, जिसमें अब बाकी सब लोग बिजी थे। अगस्त्य ने सानवी को नेहा से बात करते हुए देखा तो उसके पास आया और बिना उससे कुछ भी बोले उसका हाथ पकड़कर अंदर लेकर चला गया। रजत ने देखा तो सिर पकड़ लिया। ऋचा अंदर आते हुए बोली, तुझे क्या हुआ, अगस्त्य किधर है? रजत बोला, ये लड़का ना आज बवाल करेगा, सच में यार मुझे पता होता तो मैं बुलाता ही नहीं। ऋचा बोली, हुआ क्या है, कुछ बोलेगा भी या ऐसे ही दौड़ाएगा? रजत बोला, अगस्त्य सानवी से प्यार करता है, वो भी कितने पहले से, शायद पहली बार यहाँ आया था तब से। ऋचा बोली, व्हाट, तू ये क्या बोल रहा है? रजत बोला, फिलहाल के लिए वो उसे लेकर ऊपर गया है, तू यहाँ का देख, किसी को ऊपर मत जाने देना, मैं देखता हूँ। बोल नेहा के पास चला गया। कुणाल बोला, ऋचा इसमें परेशान होने वाली क्या बात है, जैसे उसने बहुत बड़ा कांड कर दिया है। ऋचा बोली, फिलहाल के लिए तो किया है, अब देखते हैं आगे क्या होता है। सानवी उसके साथ बिना कुछ बोले ऊपर आ गई। अगस्त्य से ऊपर आकर उसका हाथ छोड़ते हुए बोला, ये सब दिखाकर अगर तुम्हें लगता है कि मैं तुम्हें भूल जाऊंगा तो गलतफहमी है तुम्हारी और तुम्हारे साथ साथ यहाँ सबकी। सानवी बोली, ठीक है तो रहो ऐसे ही मार खाकर जाना, मुझे वैसे भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगस्त्य बोला, तुम चाहती हो मैं मार खाऊं तो ठीक है, अभी सबके सामने जाकर बोल देता हूँ I love you, फिर देखता हूँ कौन मेरा क्या उखाड़ लेता है। बोलकर जाने लगा। सानवी बोली, ठीक है जाओ और मार खाओ, लेकिन मुझसे कुछ भी एक्सपेक्ट मत करना, ना तो मैं तुम्हें छुड़ाने वाली हूँ और ना ही मैं बोलूँगी कि मैं तुम्हें जानती हूँ।
अगस्त्य बोला हम्म तुमसे यही उम्मीद थी। सानवी बोली, मैंने नहीं बोला उम्मीद करने के लिए जो तुम उम्मीद लगा कर बैठे हो। अगस्त्य बोला, यस यू आर राइट, पागल हूँ मैं मैं जो तुमसे उम्मीद कर लिया और तुम ना एक नंबर की डरपोक लड़की हो। मैंने तुम्हें बहादुर समझकर प्यार किया, लेकिन नहीं, तुम तुम ना मेरे या किसी के प्यार के भी लायक नहीं हो। आज के बाद कभी भी गलती से भी गलत जगह मत मिलना, जा रहा हूँ मैं, खुश हो जाओ, लेकिन आज से पहले ना मेरी लाइफ में कोई आई थी और ना आगे कभी आएगी, ये बात भी याद रखना। सानवी उसे घूरते हुए बाहर चली गई। अगस्त्य वहाँ पड़ा हुआ सारा सामान इधर से उधर फेंकते हुए बोला, मेरे साथ ही क्यों क्यों? बोल वहीं नीचे सर पकड़कर बैठ गया। सानवी नीचे आई और सबके साथ घर के लिए निकल गई। सब लोग घर आ गए और कुछ रस्मों के बाद श्रुति को गेस्ट रूम में आराम करने के लिए भेज दिया गया। बाकी सब लोग भी थके हुए थे तो कुछ लोग आराम करने चले गए और कुछ लोग शाम के रिसेप्शन की तैयारी में जुट गए। नेहा शाम को आने को बोल अपने घर चली गई और सानवी रात भर का जगी हुई थी तो अपने रूम में जाकर सो गई। शाम को सब तैयारी हो चुकी थी, घर के सभी लोग रिसेप्शन हॉल में चले गए थे। नेहा अंदर आई तो सानवी अभी भी सो रही थी तो जल्दी से उसे उठाकर तैयार करवाई और नीचे लेकर आते हुए बोली, सच में यार तू कितनी आलसी है, पता भी है मैं कब से उठा रही थी तुझे, मगर नहीं, तू इतनी जल्दी उठ जाए तो कयामत ना आ जाए। मुझे तो लगता है अगले जन्म में ना तू कुंभकर्ण की बहन रही होगी, इसलिए ऐसी सोती है जैसे दुनिया की कोई खबर ही ना हो। सानवी वहीं हाल में सोफे पर बैठते हुए बोली, छोड़ना यार, वैसे भी वहाँ इतनी जल्दी जाकर क्या करेगी, जिसकी शादी हुई है गिफ्ट तो उसी को मिलने वाला है, बाकी किसी को कुछ भी नहीं, तो वहाँ जाने से मुझे नहीं लगता कोई फ़ायदा है। नेहा उसका हाथ पकड़कर उठाते हुए बोली, आंटी ने तुझे लाने की जिम्मेदारी मुझे दिया है तो चल, वरना यहीं छोड़कर चली जाऊंगी, फिर पड़ी रहना। रागिनी अंदर आते हुए बोली, सानवी नेहा तुम्हें पता है पापा और मामा लोगों ने अगस्त्य को कहाँ रखा है? उनके सारे दोस्त काफ़ी परेशान हैं, सुबह से उनका कोई पता नहीं है और उनका फ़ोन भी स्विच ऑफ बता रहा है। सानवी एकदम से उठते हुए, व्हाट, ये क्या बोल रही हो, वो लोग उसे क्यों रखेंगे? रागिनी बोली, मुझे नहीं पता, लेकिन ये बात भी सच है कि इन सब में उन लोगों का ही हाथ है। बोलकर कुछ सामान लेकर बाहर चली गई। सानवी हाल में इधर से उधर टहलते हुए बोली, यार कुछ करे ना ये लोग उसके साथ, नहीं तो बेमौत मारा जाएगा। नेहा बोली, छोड़ ना उसे, कुछ भी हो उससे हम लोगों से क्या मतलब। सानवी उसे घूरते हुए बोली, तेरा दिमाग खराब है, उसकी भी फैमिली है, बेटा है किसी का, वो अनाथ नहीं जो कोई कुछ भी कर देगा। और चल अब ढूंढते हैं, नहीं तो पक्का कुछ ना कुछ कांड हो जाएगा। बोल उसे बाहर निकलते हुए बोली, उस बेवकूफ़ को बोला था ये सब मत करो, लेकिन नहीं, उसे तो प्यार का भूत सवार था। लो मज़े बोल पूरे घर में ढूँढने लगी, लेकिन घर में वो कहीं नहीं था। स्टोर रूम, गेस्ट रूम और बाकी बाकी सबका रूम ढूंढ लिया, लेकिन फिर भी नहीं मिला। ऋचा कुड़ाल बचते बचाते अंदर आए तो सामने सानवी और नेहा मिल गई। ऋचा जल्दी से उसके पास आते हुए, सानवी अगस्त्य कहीं नहीं मिल रहा है, प्लीज़ हेल्प करो यार, नहीं तो बहुत बड़ी मुसीबत बन जाएगी। हम सब और दोनों फैमिली आपस में लड़ेंगी वो अलग से। सानवी बोली, मतलब तुम जानती हो उसका पागलपन? ऋचा बोली, उन सब के लिए टाइम नहीं है इस समय, अगस्त्य ज़्यादा ज़रूरी है हम सब के लिए। सानवी बोली, अंदर तो पूरा रूम ढूंढ लिया नहीं है, इसका मतलब अब बस ताऊ जी और फूफा जी ही बता सकते हैं वो कहाँ है। रजत अंदर आते हुए, और वो होश में कभी नहीं बताएंगे। सानवी उसे घूरते हुए बाहर जाने लगी तो रजत पीछे से बोला, अगस्त्य को कुछ भी हुआ तो हम सोच भी नहीं सकते कि यहाँ क्या से क्या हो जाएगा। सानवी रुक कर उसे देखते हुए बोली, तो ठीक है, उसे ढूंढने के बजाय यहीं बैठे रहो और इंतज़ार करो कुछ होने का, समझे बेवकूफ़ कहीं का। बोलकर बाहर निकल गई। नेहा सबको देखते हुए बोली, पीछे चलो उसके, जो करेगी वही करेगी, वरना यहाँ कोई कुछ भी नहीं कर सकता। बोल उसके पीछे गई तो बाकी सब लोग भी उसके पीछे पीछे चले गए। सानवी रिसेप्शन हॉल में पहुंची तो वहाँ काफ़ी भीड़ थी, सब लोग खाना खा रहे थे, कुछ लोग अपने में बात करने में बिजी थे। बुआ ने सानवी को देखा तो अपने पास बुलाकर एक औरत से मिलवाते हुए बोली, मेरी भतीजी सुंदर है ना, मैं इसी की बात कर रही थी आपके बेटे के लिए। सानवी बोली, बुआ फूफा किधर हैं? बुआ वो अपने दोस्तों के साथ होंगे, तो इनसे मिल रमा बहन, इनका लड़का एम टेक के बाद यूके में जॉब करता है। सानवी बोली, थैंक यू सो मच, मैं आती हूँ। बोल आनंद को ढूंढते हुए उनके पास आकर बोली, चाचू मुझे आपसे कुछ बात करनी है। आनंद अपने दोस्तों से बात करते हुए बोले, हम्म बाद में, अभी बिजी हूँ ना। सानवी बोली, किसी की जान से ज़्यादा ज़रूरी है आपका बात करना, एक बार बोल रही हूँ ना बात करनी है तो सुन लीजिए ना दो मिनट। आनंद ने उसे देखा, फिर सबको अभी आने को बोल उसे लेकर साइड में आते हुए बोले, सानू ये क्या बदतमीजी है, ऐसे बात करते हैं, दिख नहीं रहा बात कर रहा हूँ ना, और ऐसी भी क्या इमरजेंसी है जो तुझे मुझसे इस तरह बात करने की ज़रूरत पड़ गई। सानवी दूसरी तरफ देखते हुए बिना किसी लपेटे के बोली, वो लड़का कहाँ है जिसे आपने सुबह मेरे साथ देखा था? आनंद बोला, कौन लड़का? सानवी बोली, सुबह जिसे मारा था आपने उसी की बात कर रही हूँ मैं, कहाँ है वो? किसी को सुबह से नहीं मिल रहा है और उसका फ़ोन भी ऑफ है, घर भी नहीं गया है अपने। आनंद बोला, मुझे क्या पता, भाई साहब और जीजा जी ने बोला था तो छोड़ दिया था मैंने, और तू उसके बारे में क्यों पूछ रही है? सानवी बोली, क्योंकि आपके भाई साहब और जीजा जी ने पकड़ा हुआ है उसे, इसलिए पता कीजिए कहाँ है वो, वरना उसे कुछ हुआ तो लाशें यहाँ भी गिरेंगी। ये बात भी अच्छे से समझ लीजिए। अगर आपके भाई साहब और जीजा जी तोप हैं तो सामने वाला चूड़ियाँ पहनकर नहीं बैठा है।
आनंद बोले, ये क्या बदतमीजी है सानवी, और भाई साहब क्यों पकड़ेंगे उसे? सानवी बोली, आप पूछ कर आइए उनसे, वरना इस सामियाने को जला दूंगी एक मिनट में, फिर आराम से पानी डालिएगा। मजाक बना कर रख दिया है सब लोगों ने। आनंद बोले, सच में तुम्हारा दिमाग खराब हो रहा है। बोलते हुए फूफा जी के पास जाकर उनसे बात करने लगे और कुछ देर में वापस आए तो चिंता की लकीरें उनके चेहरे पर दिखाई दे रही थी। सानवी बोली, चाचू क्या हुआ, कुछ बताया उन्होंने, और आप इतना परेशान क्यों हो? आनंद बोले, वो तुम सही थी, ये सब उनके चमचों का काम है, लेकिन उन्होंने पता नहीं दिया है मुझे, फिर भी मुझे ऐसा लग रहा है सुबह से कोई कहीं बाहर नहीं गया है, इसका मतलब वो घर में ही कहीं होगा। अगर तुम सब ढूंढ सकते हो तो पार्टी खत्म होने से पहले ढूंढ लो, वरना बाद में मुश्किल हो जाएगी और उस समय भाई साहब किसी की कोई बात नहीं सुनेंगे। सानवी बोली, घर तो पूरा ढूंढ लिया मैंने, पूरे घर में कहीं नहीं है, बाकी सब भी ढूंढ चुके हैं, किसी को कहीं नहीं मिला। आनंद बोले, तो एक काम करो, इस हाल में ढूंढो, सुबह से भाई साहब और जीजा जी और उनके साथ जितने भी लोग हैं सब सुबह से यहीं पर हैं, घर के अंदर एक बार भी नहीं गए, अंदर सिर्फ और सिर्फ औरतें और बच्चे ही गए हैं, यहाँ तक कि मैं भी हॉल से ही बाहर चला आया हूँ। सानवी बोली, मतलब यहीं कहीं है। आनंद बोले, जहाँ तक हम सब उन्हें जानते हैं यहीं कहीं होना चाहिए। सानवी बोली, thank you. Neha, Richa, Kunal, Rajat सब उन्हें ढूंढते हुए वहीं आ गए। नेहा बोली, सानवी कुछ पता चला? सानवी बोली, हम्म, अगर ढूंढ सकते हो तो ढूंढो, इसी हाल में कहीं होगा, जल्दी करो, टाइम कम है। बोल आगे बढ़ने को हुई कि पीछे से आनंद की आवाज़ आई, कहीं वो सुबह तुम दोनों के बारे में जो बोल रहा था सच तो नहीं बोल रहा था? सब आगे जा चुके थे तो आनंद की बात सानवी के अलावा किसी ने नहीं सुनी। सानवी अब रुकते हुए बोली, ट्रेलर देख लिया ना आपने, अंदाज़ा लग गया होगा कि ये क्रिमिनल वकीलों का घर है, यहाँ क्राइम पूछकर नहीं किया जाता। लेकिन फिर भी दुआ कीजिए चाचू, कभी प्यार ना हो मुझे, वरना उन्हें चिंगारियों से खेलने का शौक हो सकता है, मुझे तो बारूद से खेलना भी थ्री डी एनिमेशन लगता है। और अब बिना उनकी कोई बात सुने जल्दी से आगे बढ़ गई। आनंद खुद से बोले, भाई साहब, भाई साहब, आपने तो बस माचिस रगड़ा है, मुझे तो पूरा महल जलता हुआ दिखाई दे रहा है और ये बगावत की शुरुआत है जिसे आपने हवा दे दिया है। देखिए लपटे आपके घर को भी जलाकर खाक में ना मिला दे। इसलिए कहा गया है जिसके घर खुद के शीशे के होते हैं उन्हें दूसरों पर पत्थर नहीं मारना चाहिए, लेकिन आपने तो अच्छा खासा कांड किया है। इधर सब मिलकर अगस्त्य को ढूंढ रहे थे, लेकिन इतना भीड़ था कि किसी को भी वो मिल नहीं रहा था। एक एक कोना अच्छे से छाना जा रहा था, लेकिन फिर उसका कोई अता पता नहीं था। रजत खड़ा होते हुए बोला, यार कुछ समझ नहीं आ रहा मुझे, आखिर ये सब क्या हो रहा है? नेहा बोली, कुछ नहीं होगा, मिल जाएंगे, आप परेशान मत होइए, सब ढूंढ रहे हैं ना। रजत बोला, तुम नहीं समझोगी और ना ही तुम्हारी वो दोस्त समझेगी, वही बेवकूफ़ था जो उसके पीछे पड़ा था। अरे उसके जैसी कितनी उसके मॉम डैड उसके कदमों में बिछाने के लिए तैयार हैं, लेकिन वो बेवकूफ़ इसके आगे वो कुछ भी बोलता उससे पहले ही तड़ाक की आवाज़ से वहाँ का एरिया गूंज गया। रजत ने सामने देखा तो नेहा गुस्से में बोली, एक एक शब्द वापस लो, वरना सोच भी नहीं सकते हो क्या हाल होगा तुम्हारा। और उसने नहीं बोला था तुम्हारे दोस्त को उसके पीछे पड़ने के लिए। उसने उसे एक बार भी नहीं पचास बार समझाया, लेकिन नहीं, फिर भी वो उसके पीछे आया। और अब सारा इल्ज़ाम सानवी पर, सोचना भी मत, सिर्फ दोस्त नहीं बहन है वो मेरी, एक भी शब्द नहीं सुन सकती उसके खिलाफ, तो आगे से सोच समझ कर बोलना। और खैर मनाओ, ये बात तुमने मुझसे बोला है, उससे बोलते ना तो अभी सही सलामत यहाँ खड़ा होने की हिम्मत नहीं होती। बोल अब वहाँ से निकल गई। रजत गाल पर हाथ रखकर उसे जाते हुए देखकर बोला, दोनों की दोनों ही पागल हैं। सानवी ऊपर आई, कोने में एक रूम था, दरवाज़ा खटखटाया तो कोई आवाज़ नहीं आई। नीचे झुककर देखा तो ताला लगा था, तो पास में बड़े पत्थर से तीन चार बार मारा तो ताला टूट गया। अब जल्दी से अंदर आई तो अंदर पूरे रूम में अंधेरा था। मोबाइल जलाकर जल्दी से रूम की लाइट जलाया तो कुर्सी पर अगस्त्य बंधा हुआ था, सर से और जगह जगह ब्लड निकल रहा था, मुंह पर टेप चिपका हुआ था। सानवी ने जल्दी से उसका हाथ पैर खोला और मुंह से टेप हटाया, लेकिन उसे जैसे सांस ही नहीं आ रही थी। तब तक ऋचा भी उसे ढूंढते हुए ऊपर आ गई। ऋचा बोली, सानवी क्या हुआ इसे, ये ये कुछ बोल क्यों नहीं रहा है? फिर अगस्त्य के चेहरे को हिलाते हुए बोली, भाई अगस्त्य उठ यार। लेकिन उसने कोई रिस्पॉन्स ही नहीं दिया। सानवी को अब कुछ समझ ही नहीं आ रहा था क्या करे क्या न करे। वो अब बस एक टक अगस्त्य को देखे जा रही थी। उसके भी हाथ पैर अब ठंडे हो रहे थे। फिर हिम्मत करके ऋचा से बोली, क्या हुआ है इसे, ये कुछ बोल क्यों नहीं रहा है? ऋचा उससे बोली, प्लीज़ हेल्प करो। और दोनों ने मिलकर उसे वहीं नीचे लेटाया और ऋचा उसके सीने को दबाते हुए बोली, काफ़ी देर कमरे में बंद के वजह से दम घुट गया है, या तो कुछ और, अभी कुछ कहा नहीं जा सकता, हमें जल्दी से कुछ करना पड़ेगा, या माउथ सीपीआर देकर देखते हैं, क्या पता कुछ रिस्पॉन्स करे। सानवी आंखें बंद करके कुछ सोचते हुए बोली, तुम बाहर जाकर गाड़ी निकालो और बाहर कोई मिले तो उसे अंदर भेजो, हमें इसे अभी हॉस्पिटल लेकर जाना पड़ेगा वरना दिक्कत हो जाएगी। ऋचा हम्म बोलकर भागी। सानवी ने एक नज़र उसे देखा और फिर आंखें बंद करके बोली, हे महादेव बचा लीजिएगा। बोल उसका नाक बंद करके उसके मुंह से अपना मुंह जोड़ लिया। दो मिनट बाद अगस्त्य खांसते हुए उठकर बैठ गया, लेकिन देखने से लग रहा था उसे हॉस्पिटल की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। दरवाजे पर खड़े रजत, नेहा, कुणाल उन दोनों को देख रहे थे। सानवी अब थोड़ा पीछे हटते हुए बोली, तुम ठीक हो? अगस्त्य कुछ बोलता तब तक बाकी सब अंदर आते हुए बोले, बाहर चलो, यहाँ बात करना ठीक नहीं है। और अगस्त्य को उठाकर बाहर लाएं। बाहर गाड़ी में बैठाते हुए सानवी ने ऋचा को देखा तो बिना किसी भाव के बोली, इसे लेकर जितना जल्दी हो सके लखनऊ के लिए निकल जाओ, प्लीज़ रिक्वेस्ट समझ लो। ऋचा बोली, थैंक यू, और गाड़ी लेकर बाकी सबके साथ वहाँ से निकल गई।
सानवी ने नेहा को देखा तो उसके गले लग गई। कुछ देर बाद उससे अलग होते हुए बोली, घर जाओ, मैं कल यहाँ से निकल जाऊँगी, अब और सबका टॉर्चर मैं नहीं सह पाऊँगी। तुम अगर बाद में आना चाहो तो आ जाना, कुछ दिन अंकल आंटी के साथ रहकर, तब तक मैं वहाँ का सब कुछ संभाल लूँगी। नेहा ने उसकी हालत देखी तो बोली, तुम ठीक तो हो ना? सानवी बोली, तुम्हें क्या लगता है, अभी अभी एक इंसान की जान बचाई है, मैं ठीक हूँ, जाओ आराम करो। बोलकर अब वो बिना एक सेकेंड और रुके अपने घर के लिए निकल गई। नेहा अब खुद से बोली, तुम ठीक नहीं हो, ये बात तुम बोलो ना बोलो, तुम्हारी आंखें बोल रही है, लेकिन ये ठीक बिल्कुल नहीं है कि तुम ठीक नहीं हो। बोल अपने मम्मी पापा के पास आ गई और कुछ देर बाद उनके साथ अपने घर चली आई। रात को बारह बजे घर में हंगामा मच गया क्योंकि अगस्त्य गायब हो चुका था। सानवी सो रही थी। शीतल उसके रूम में आते हुए बोली, सानू सानू उठ बेटा। सानवी बोली, क्या हुआ है मम्मी, आपको भी चैन नहीं है, जब देखो तब उठाते रहते हो। शीतल जी बोली, उठ जाओ, पहले कुछ बात करनी है। सानवी उठकर बैठते हुए बोली, बोलिए सुन रही हूँ मैं, क्या बोलना है आपको, जो आपने सुबह तक का इंतज़ार भी नहीं किया। शीतल जी, सुबह किसी लड़के ने तेरे साथ बदतमीजी की थी और तेरे ताऊ जी उसे पकड़े हुए थे, लेकिन अब वो वहाँ नहीं है, तुझे पता है वो कहाँ है और कौन है? सानवी की नींद ये सुनते ही एक झटके से गायब हो चुकी थी। वो अब उठकर उन्हें देखते हुए बोली, वो मिला तो नहीं ना किसी को, वो ठीक तो है ना? शीतल जी बोली, मतलब क्या है तेरा, कहीं तुमने ही तो उसे नहीं भगाया? फिर अपना सर पकड़ कर बोली, सच में भगवान क्या लड़की दिया है आपने मुझे, जो हमेशा एक नई मुसीबत लेकर मेरे सर पर खड़ी रहती है, और समझना वो तो दूर दूर तक नहीं है। सानवी बोली, हो गया आपका रोना, तो आगे का बताइए। शीतल जी थोड़ी गुस्से में बोली, सानवी मार खा जाएगी कभी तू मेरे हाथों से, और हाँ नीचे सबके सामने अपना मुंह तो तू बिल्कुल मत खोलना, अगर तेरे ताऊ जी कुछ पूछे तो साफ साफ बोल देना तू नहीं जानती किसी को, तेरा इन सबसे कोई वास्ता नहीं है। सानवी बोली, पागल हो गए हो क्या आप सब लोग, और मेरे बारे में और हमारे घर के सारे फैसले ताऊ जी ही क्यों लेते हैं? अगर आज उन्होंने कुछ भी इधर उधर का सुनाया ना तो मैं सच कह रही हूँ, मेरे मुंह से कुछ निकल जाएगा, फिर आप और पापा मुझसे कुछ मत बोलना। शीतल जी अभी के लिए नीचे चल और बोल देना तू उस लड़के को बिल्कुल नहीं जानती, इसके आगे कुछ नहीं सुनना है मुझे, हम नॉर्मल लोग हैं, हमें नहीं पड़ना इन सब के चक्कर में। बोल उसका हाथ पकड़कर नीचे लाई, जहां बीच में दादी, ताऊ और फूफा जी बैठे हुए सानवी के आने का इंतज़ार कर रहे थे। शीतल जी उसे बोलने का इशारा करके साइड हो गई। आदर्श जी एक साइड और एक साइड आनंद बैठकर उनकी बातें सुन रहे थे। बाकी सब लोग भी अगल बगल बैठे हुए थे। ताऊ जी ने गुस्से में एक नज़र सानवी को देखा, फिर बिना उससे कुछ बोले आदर्श जी को देखने लगे। कुछ देर तक जब सानवी ने कुछ नहीं बोला तो शीतल जी ने इशारे से सानवी को बोलने के लिए कहा, लेकिन उसने सबको देखा, फिर थोड़ा टाइम पास करते हुए वहाँ रखा पानी का ग्लास उठाकर आदर्श जी से बोली, क्या बात है पापा, मुझे आधी रात को यहाँ क्यों बुलाया गया है, जैसे मैंने बहुत बड़ा कोई कांड कर दिया है।
आनंद ने एक नज़र आदर्श जी को देखा, फिर सानवी को देखकर ताऊ और बाकी सबका चेहरा देखने लगे, जिसमें सबके चेहरे को देखकर यही लग रहा था कि सब लोग ये जानने के लिए कितना उत्सुक हैं कि आखिर इतना बड़ा कंड किया तो किया किसने है। ताऊ जी बोले, आदर्श यही सिखा रहे हो बच्चों को, घर की मान मर्यादा कुछ बची है या सब कुछ कचहरी में बाकी अपने क्लाइंट को ही दे आते हो? एक लड़के को तो जैसे तैसे बचा लिया, लेकिन अगर लड़की ने ऐसा वैसा कुछ किया ना तो तुम सोच भी नहीं सकते। और आज तक हमारे घर की लड़कियों ने कभी कोई गलत हरकत नहीं किया है। अरे गलत हरकत तो छोड़ो, बड़ों से ऊंची आवाज़ में बात तक नहीं किया, लेकिन तुमसे तुमसे तो ये उम्मीद करना हम सबकी मूर्खता है। आदर्श जी सारी बातों को इग्नोर करते हुए आप सानवी को देखकर बोले, बेटा सानवी, उस लड़के को तुमने तो नहीं भगाया है, वैसे हम सबको तुम्हारे पर पूरा भरोसा है, फिर भी तसल्ली के लिए एक बार बोल दो, तुमने उसे नहीं भगाया है, बस हम मान जाएंगे। सानवी ने आनंद को देखा जो उसे ही देख रहे थे। फूफा जी बीच में बोले, आनंद को क्यों देख रही हो, उन्होंने कुछ नहीं बताया है, इसलिए जो सच है वही बताओ और जाओ आराम करो। सानवी बोली, ठीक है, तो नींद आ रही है मुझे, सुबह बात करेंगे। सबको उसके इस जवाब की बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी। अब जितने भी लोग थे सबके सब उसे ही घूरने लगे। सानवी सबको एक नज़र देखते हुए बोली, अगर नींद में मैंने हाँ बोल दिया और सुबह मुझे पता चला मैंने नहीं भगाया तो दिक्कत हो जाएगी, इसलिए बोल रही हूँ। सुबह अच्छे से बात करेंगे तो हर बात ज़्यादा क्लियर होगी। ताऊ जी उठते हुए अब गुस्से में बोले, आदर्श। आदर्श जी भी जल्दी से उठते हुए बोले, जी जी भाई साहब। ताऊ जी, मेरी नज़र में एक लड़का है, बेटी की शादी की तैयारी करो, वो अब बड़ी हो गई है और मेरा तजुर्बा कहता है पाँव को लड़खड़ाने से पहले ही उसे सही जगह दे देनी चाहिए। आदर्श जी सर झुकाकर, जी भाई साहब, जैसी आपकी इच्छा। ताऊ जी बोले, तो ठीक है, सुबह तैयारी करो, लड़के वालों के स्वागत को बोलकर जाने लगे। सानवी गुस्से में बोली, रोक लीजिए अपने लड़के वालों को, क्योंकि अगर मेरे पैर सच में लड़खड़ा गए तो आपकी नींव की ईंट हिल जाएगी और आपके तजुर्बे को देखते हुए बोल रही हूँ, हिली हुई नींव पर इमारत ज़्यादा देर तक नहीं टिकती। बोलते बोलते एक झन्नाटेदार थप्पड़ उसके गाल पर लग गया। सानवी ने देखा शीतल जी गुस्से में उसे घूर रही हैं। शायद ये पहली बार था जब उसे थप्पड़ पड़ा था। आनंद जल्दी से शीतल जी को पकड़ते हुए, भाभी ये आप क्या कर रही हैं, बच्ची हैं, प्यार से समझाते हैं ना। सानवी अपने रूम में जाओ। सानवी बोली, क्यों, अभी तो शुरुआत हुआ है, अभी तो ईंट पत्थर भी खाने बाकी हैं, तो आराम से, क्योंकि शादी तो मैं नहीं करूंगी, चाहे इसके लिए आप सब जो मर्जी खिला दो, मंजूर है मुझे। और एक बात आप सब कान खोलकर सुन लीजिए, हाँ मैंने ही भगाया है उसे, जिसको मेरा जो उखाड़ना है उखाड़ लो। बोल गुस्से में अपने रूम में चली गई और जाकर दरवाज़ा बंद करके वैसे ही लेट गई। ताऊ जी बोले, आदर्श तैयारी करो शादी की, ज़रूरी है, वरना बगावत के सुर बिगड़ते देर नहीं लगती।
आदर्श जी बोले, मैं बात करता हूँ उससे, आप चिंता मत कीजिए। थोड़े गुस्से में है, बाकी मुझे उस पर पूरा भरोसा है। अब ताऊ जी और ताई जी अपने घर के लिए निकल गए और फूफा उनके साथ निकल गए। बाकी सब लोग सोने अपने अपने रूम में चले गए। शीतल अभी भी हॉल में बैठी सोच रही थी। आज पहली बार हाथ उठाया, वो भी सबके सामने। इस बार तो कैसे कैसे आई है, अगर इस बार चली गई तो पता नहीं कब आएगी, आएगी भी या नहीं, कहीं सच में गलत रास्ते पर ना चली जाए। ये सब सोच सोच कर ही उनकी आंखें बरसने लगी। हर बार एक लड़की को ही क्यों हर सिचुएशन का जिम्मेदार बनाया जाता है। आदर्श आकर उनके कंधे पर हाथ रखे तो शीतल जी उनके सीने से लगते हुए बोली, आप क्यों क्यों उसे सबके सामने अपराधी की तरह खड़ा करते हैं? जानते तो हैं उसे, आज तक उसने जब एक गलत शब्द बर्दाश्त नहीं किया है तो उन लोगों की बातें बर्दाश्त करेगी? कभी नहीं। आज नहीं रोकती तो पता नहीं क्या क्या सुना जाती सबको, और फिर सबकी नज़रों में आप अपराधी बन जाते, जो मुझे जीते जी बिल्कुल भी मंजूर नहीं। आदर्श जी बोले, शीतल आप तो जानती हैं भाई साहब का और हम सब का रिश्ता, आज तक ऊंची आवाज़ में बात तक नहीं किए तो आज कैसे कर सकते हैं? बाबूजी के बाद वही सब कुछ किए हैं और हम सब उन्हें उतना मान भी नहीं देंगे तो फिर क्या रह जाएगा हमारा और उनका। शीतल जी दूर हटकर अपने आंसू पोंछते हुए बोली, उसे कल जाने दीजिए, उसे मैंने पहले ही बोला है दो साल और दिए हैं और ये वादा मैं निभाऊंगी। दो साल बाद जैसी मर्जी आप उसकी शादी कर दीजिएगा, लेकिन अभी नहीं, बोलकर अपने रूम में चली गई और आदर्श जी वहीं सोफे पर बैठ गए। दूसरे दिन बाकी मेहमान जा चुके थे। कुछ घर के लोग जो बचे थे सुबह सुबह नाश्ता कर रहे थे। वो लोग अब भी नाश्ते के बाद अपने घर जाने वाले थे। आनंद ने पूरे हाल में देखा उन्हें सानवी कहीं नहीं दिखी तो शीतल जी को देखते हुए बोले, भाभी सानू वो कहाँ है, नाश्ता नहीं करेगी क्या? दादी बोली, जाने दो, अकल ठिकाने आ जाएगी तो कर लेगी, वो लड़की एकदम से बिगड़ गई है, जब देखो तब उसे बस अपनी मनमानी करनी होती है, बड़े छोटों की तो कहीं जैसे इज्जत ही नहीं है। हाँ सारी इज्जत करनी तो आपने अपने बड़े बेटे और बेटी को दे दिया है, तो बाकी के नसीब ही खराब तो कम तो पड़ेगा ना। बोलते हुए आकर चेयर खींचकर बैठ गई। सबने उसे देखा लेकिन अब कोई कुछ भी नहीं बोला। शीतल भी शांत थी क्योंकि कहीं ना कहीं उन्हें भी लग रहा था रात का गुस्सा है तो कहीं तो कहीं निकलेगा ही। दादी बिना उसे देखे बोली, रात का नशा उतरा नहीं है अभी जो कुछ और चाहिए, सुबह सुबह बदतमीजी शुरू हो गई तुम्हारी, इस घर में खाना भी चैन से नहीं मिलने वाला है। सानवी सामने पड़ा हुआ ब्रेड खाते हुए बोली, मम्मी चाय। फिर बुआ जो दादी के बगल में बैठी थी और बाकी सब लोग भी अगल बगल ही बैठकर नाश्ता कर रहे थे, सबको देखते हुए बोली, शानवी शर्मा इतना सस्ता नशा नहीं करती जो इतनी जल्दी उतर जाए, आपको पता नहीं तो पूछ लिया होता।
शीतल जी ने चाय दिया तो लेकर पीने लगी। किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि ये गुस्सा है या फिर सच में भूल गई है रात का थप्पड़, जो नॉर्मल शीतल जी से चाय मांगकर पी रही है। कुछ देर बाद बाकी बचे हुए लोग भी अब जाने लगे। सानवी वहीं हाल में सोफे पर लेटकर मोबाइल चला रही थी। आनंद शीतल जी की तरफ आते हुए बोले, भाभी बच्ची है अभी, आप आराम से समझाएंगी तो समझ जाएगी। हमारे घर की सबसे समझदार बच्ची है, आप बिल्कुल भी चिंता मत कीजिए, मुझे उस पर पूरा भरोसा है, वो कभी कोई भी गलत काम नहीं करेगी। लेकिन अगर हम लोगों ने उसे ऐसे दबाव दिया तो जिद में आकर वो ज़रूर कुछ ना कुछ कर जाएगी। शीतल जी बोली, लेकिन आप तो जानते थे सब कुछ, तो फिर क्या ज़रूरत थी उस लड़की को भगाने की? कहीं कुछ गलत हो गया होता तो? हमारी तो उसे जैसे कुछ सुननी ही नहीं है। आनंद बोले, भाभी शांति से बात को समझने की कोशिश कीजिए, अगर वो नहीं भगाती तो दिक्कत और बढ़ जाती। और आप भाई साहब को समझाइए कि वो बड़े भाई साहब को समझाएं, बच्चे ऐसे बात नहीं मानते। अगर उन्होंने ज़्यादा जिद किया तो प्रॉब्लम और भी बढ़ सकती है, इसलिए इस समय समझदारी से काम लीजिए। और इसके बाद भी कुछ प्रॉब्लम हो तो फ़ोन कीजिएगा, मैं अब मैं चलता हूँ। बोल अपनी वाइफ और बच्चों के साथ अपने घर के लिए निकल गए। बुआ भी कुछ देर बाद रागिनी को लेकर और हर्ष को लेकर अपने घर चली गई और बाकी कुछ लोग भी निकल गए। अब बस घर पर सिर्फ घर के लोग ही बचे थे। सानवी ऊपर आई तो उसके नंबर पर अननोन नंबर से लगातार फ़ोन आ रहा था। उसने जल्दी से फ़ोन उठाया। अभी वो इधर से कुछ भी बोलती उसके पहले ही उधर से अगस्त्य की आवाज़ आई, अभी भी कुछ साबित करना है तो वो भी मंजूर है, अगर तुम चाहो तो अभी भी वक्त है, आजमा लो। सानवी बिना कुछ बोले फ़ोन रखते हुए बोली, इस लड़के का दिमाग खराब हो गया है। लेकिन फिर से फ़ोन बजने लगा। सानवी फ़ोन उठाकर गुस्से में बोली, तुम्हारी जो मर्जी करो, लेकिन प्लीज़ मुझे फ़ोन मत करो, मुझे बख्श दो please, I can't tolerate again. बोल फ़ोन रखती उसके पहले ही ऋचा की आवाज़ आई, सानवी प्लीज़ यार एक बार हॉस्पिटल आ जाओ, अगस्त्य जिद लेकर बैठा है, जब तक तुम नहीं आओगी वो दवा नहीं लेगा। सानवी बोली, मैं अभी नहीं आ सकती, यहाँ हंगामा हो चुका है, उसे बोलो ये सब फालतू की जिद करने से कोई फ़ायदा नहीं है, इसलिए चुपचाप दवा खा ले, वरना जो उसकी मर्जी करे, मैं उसकी गुलाम नहीं हूँ जो उसकी सारी जिद पूरी करूँगी। ऋचा बोली, सानवी प्लीज़ प्लीज़ मेरी बात सुनो, तुम दोनों ही जिद करोगे तो फिर कम से कम उसकी हालत के बारे में तो सोचो। मैं एक डॉक्टर के तौर पर बोल रही हूँ, उसके बॉडी में कई सारे ब्लड के क्लॉट बन चुके हैं और उसने समय पर दवा नहीं लिया तो प्रॉब्लम बढ़ सकती है, बस इसलिए बोल रही हूँ, आगे तुम दोनों की मर्जी। सानवी बोली, उसकी फैमिली को बोलो वो आकर खिला दे प्लीज़, मुझसे ये सब नहीं होगा। ऋचा बोली, तुम्हें क्या लगता है वो आकर नहीं मनाए होंगे या बात नहीं किया होगा, लेकिन ये लड़का कुछ मानने के लिए तैयार ही नहीं है, बस अपनी जिद पकड़ कर बैठा है, खाएगा तो तुम्हारे आने के बाद, वरना ऐसे ही मर जाएगा, लेकिन दवा क्या पानी तक नहीं पिएगा।
सानवी एक गहरी सांस लेकर फ़ोन रख दिया और बेड पर गिरते हुए बोली, क्यों भगवान, क्यों? मैं ही क्यों? आप हर बार मुझे ही बीच में क्यों फंसाते हो? आप ना एक काम करो, आज मुझे मेरे सारे सवालों के जवाब दे ही दो। यार मतलब हद होती है, उसे इतनी बड़ी दुनिया में मुझसे ही क्यों टकराना था? मुझसे ही क्यों प्यार होना था, जबकि ये सब इम्पॉसिबल है। लेकिन नहीं, आप ना बस मेरी लाइफ को हेल करना चाहते हो और कुछ भी नहीं। बोलते हुए वो शांत हो गई। शीतल नाश्ता लेकर अंदर आते हुए बोली, क्या हुआ? अभी भी नाराज़ हो, इसलिए नाश्ता नहीं किया ना? मुझे पता है नाराज़ हो, होना भी चाहिए, आखिर गलती भी तो मेरी थी। बोलते हुए उसके पास बैठ गई। सानवी अभी भी कुछ सोच में गुम थी, उसे पता ही नहीं चला कब शीतल आकर उसके पास बैठ गई। शीतल जी उसका चेहरा खुद की तरफ़ करते हुए बोले, मुझे माफ़ कर दो बच्चा, लेकिन मैं भी क्या करती, तुम्हारे बोलने से सब सारे सवाल तुम्हारे पापा पर उठाते, जो मैं बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर सकती। सानवी ने अब उन्हें देखा तो उनका हाथ पकड़ते हुए बोली, मैं आपसे नाराज़ नहीं हूँ, आपका हक है, आप मेरे साथ कुछ भी कर सकती हैं, ये पूरी ज़िंदगी कर्जदार है आपकी, लेकिन किसी और का एक सिंगल शब्द भी नहीं सुन सकती मैं, चाहे वो ताऊ जी, दादी या फिर कोई और भी क्यों ना हो। शीतल जी बोली, अच्छा ठीक है, खाना खाओ, और उसे अपने हाथ से खिलाने लगी। कुछ देर में खाना खिलाकर वो उसे समझाकर बाहर चली गई। सानवी का फ़ोन फिर से बजा तो मन तो हुआ कि अपना सर दीवार से मार ले, लेकिन फिर खुद को समझाते और शांत करते हुए फ़ोन उठाई। उधर से कुछ आवाज़ आई तो उठते हुए बोली, जी मैं मैं अभी निकलती हूँ, लेकिन आने में टाइम लगेगा, बोलकर फ़ोन रखा और पैकिंग करके टिकट बुक किया और जल्दी से नीचे आई। शीतल जी ने उसे तैयार देखा तो उसके पास आते हुए बोली, सानू अभी दोपहर में कहाँ जा रही है वो इस तरह तैयार होकर? सानवी बोली, वो मम्मी मुझे अभी लखनऊ जाना होगा, मैं वहाँ पहुँचकर आपको कॉल करूँगी। ओके बाय, आप पापा से बोल देना परेशान न हो, और भाई भाभी से भी आकर मिल लूँगी, कैब बाहर है, मैं आपको वहाँ जाकर कॉल करूँगी। शीतल बोली, इतनी जल्दबाजी किस बात की है बेटा, सब ठीक तो है ना? सानवी बोली, अभी नहीं बता सकती, लेकिन सब कुछ जल्दी ही बता दूंगी। ओके बाय, अपना ख्याल रखिएगा। और फिर से एक बार बाय बोलकर निकल गई और कैब में बैठकर एयरपोर्ट के लिए निकल गई। सानवी शाम तक लखनऊ पहुंची और सबसे पहले अपने फ्लैट पर गई, कपड़े चेंज किए, कैफ़े में अपने मैनेजर को कॉल किया तो वहाँ सब कुछ ठीक था, तो दूसरा कैब लेकर हॉस्पिटल के लिए निकल गई। कुछ देर में वो फिर से उसी हॉस्पिटल के सामने खड़ी थी, फिर जल्दी से अपना सर झटका और अंदर जाने लगी तो सबके सब उसे ही देख रहे थे। हॉस्पिटल अंदर से बाहर तक फुल भरा हुआ था, कुछ लोगों को वो शायद जानती थी और कुछ लोगों को नहीं। अब उसने ऋचा को कॉल किया तो दो तीन रिंग के बाद उसने फ़ोन उठाया। सानवी बोली, कहाँ आना है, मैं हॉस्पिटल में हूँ। ऋचा बोली, भेज रही हूँ, एक मिनट तुम वहीं रुको। सानवी उसका इंतज़ार करने लगी। तब तक रजत उसे आता हुआ दिखा। पहले तो सानवी ने उसे इग्नोर किया, लेकिन वो उसके पास आते हुए बोला, ऋचा ने बोला है मेरे साथ चलो।
तो सानवी अब उसके साथ लिफ्ट से ऊपर पाँचवें फ्लोर पर आ गई। वहाँ पूरा एरिया शांत था। कुछ दूर आगे जाने के बाद एक रूम के बाहर कुछ वीआईपी लोगों को भीड़ देखकर उसे समझ आ गया कि हो ना हो यही रूम होगा। रजत ने एक नज़र उसे देखा और आगे बढ़ गया तो सानवी भी उसके पीछे चली गई। सब लोग उसे ही देख रहे थे। वो सबको इग्नोर करते हुए अंदर चली गई, जहाँ अगस्त्य बेहोशी की हालत में मशीनों से घिरा हुआ पड़ा था और उसके अगल बगल दस डॉक्टर और नर्स लगे हुए थे। ऋचा और रजत भी उन्हीं में से एक थे। ऋचा ने उसे देखा तो उसके पास आते हुए बोली, सॉरी यार, इतना प्रेशर देकर बुलाना पड़ा, लेकिन देखो इसकी हालत जब से होश आया और तुमसे बात किया उसके बाद से इसने रिएक्ट ही नहीं किया है। सानवी बिना उसे देखे बोली, ये होश में कब तक आएगा? ऋचा बोली, कुछ ही देर में, लेकिन बॉडी में एनर्जी ना होने की वजह से ये बार बार बेहोश हो रहा है और दवाइयाँ भी अब नुकसान कर रही हैं, लेकिन इसने जिद पकड़ लिया है और यहाँ जितने भी लोग हैं सबके सब परेशान हैं। मुझे तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा है आखिर ये सब क्या हो रहा है। सानवी बोली, जिसको जिसको जो भी दवा देना है देकर बाहर जाओ, मुझे इससे अकेले में कुछ बात करनी है और ऐसी दवा दो जिससे आधे घंटे होश में रहे, उसके बाद इसकी मर्जी, मरे या जिए, मुझे इससे कोई मतलब नहीं है। सब के सब उसे ही देखने लगे। दरवाजे पर खड़े अधिराज गुस्से में बोले, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे बेटे के बारे में ऐसा कुछ बोलने की? तुम हो कौन और तुम्हारी औकात क्या है? अनामिका जल्दी से उन्हें चुप करवा रही थी, लेकिन फिर भी वो बोलकर गुस्से से उसे घूरने लगे। ऋचा बीच में आते हुए बोली, अंकल प्लीज़ प्लीज़ आप बाहर चलिए, अभी अगस्त्य का ठीक होना ज़्यादा ज़रूरी है। फिर बारी बारी से सबको बाहर भेज दिया। अब अंदर बस दो ही लोग होश में थे, एक ऋचा और एक सानवी। ऋचा बोली, सॉरी यार, वो अंकल थोड़े परेशान है इसलिए ऐसा बोल दिया, तुम प्लीज़ उनकी बातों का बुरा मत मानना। सानवी बोली, वो सब बाद में, पहले जो करने को बोला है वो करो, मेरे पास और ज़्यादा टाइम नहीं है और भी बहुत सारे काम हैं मेरे पास, मैं यहाँ सबका भाषण सुनने नहीं आई हूँ। ऋचा ने अगस्त्य को इंजेक्शन दिया और कुछ देर बाद वो भी बाहर चली गई। सानवी ने देखा जगह जगह पट्टियाँ बंधी थी, शायद उस दिन कुछ ज़्यादा ही मार खा लिया। रात होने के वजह से उसे साफ साफ दिखा भी नहीं। अगर वो उसकी बात मान गया होता तो अच्छा खासा अपना काम करता, लेकिन नहीं, इसे तो प्यार नाम की खुजली मची हुई थी। तो लो अब सोकर और मज़े करो। कुछ देर बाद अगस्त्य को होश आया तो देखा सानवी उसके सामने यहाँ से वहाँ टहल रही थी। उसने जल्दी से आंखें खोली और उसे देखते हुए बोला, तो, तो तुम तुम यहाँ क, क, क्या कर रही हो? सानवी बोली, तुम्हारे मरने का इंतज़ार, क्योंकि उसके बाद तो तुम्हारे माँ बाप मुझे तुम्हारी प्रॉपर्टी दे देंगे, है ना? मतलब हद होती है यार, तुम्हारी खोपड़ी में मेरी एक बात घुस क्यों नहीं रही है, या फिर तुम घुसाना ही नहीं चाहते हो?
अगस्त्य बोला, तो फिर बचाया क्यों, मुझे मरने देती, तुम्हें तो आज़ादी मिल जाती और शायद मुझे भी। बोलते हुए वो बार बार अपनी पलकें झपका रहा था। सानवी बोली, ज़्यादा बकवास नहीं कर रहे हो तुम? अगस्त्य बोला, ज ज जाओ यहाँ से, मुझे भी कुछ बात नहीं करनी है। सानवी उसके पास बैठते हुए बोली, मुँह खोलो, सूप पी लो और दवा खाओ और उठो जल्दी से, सब लोग फालतू में परेशान हैं और तुम नौटंकी लगा कर बैठे हो। अगस्त्य अब कुछ नहीं बोला तो सानवी गुस्से में पहले उसका हाथ पैर वहीं बगल में रखे टेप से बात कर बोली, अब बोलो, कुछ ज़्यादा नहीं उड़ रहे हो तो एक बात मेरी कान खोल कर सुन लो, दया तुम्हारे माँ बाप करेंगे, शानवी शर्मा नहीं, क्योंकि मैं तुम्हारी कुछ भी नहीं हूँ। और उसका मुंह खोल कर सूप उसके मुंह में भर दिया। अगस्त्य उसे देखते हुए सूप पी रहा था। कुछ देर में सारा सूप पिलाने के बाद बोली, हो गया? पता है तुम्हारी इस बेवकूफ़ी की वजह से मुझे यहाँ आना पड़ा, वरना ऐसे जगहों को सानवी देखती भी नहीं। अगस्त्य बोला, thank you कि आपने मेरी वजह से ऐसी जगह देखी। अब आपने देख लिया है तो मेरा हाथ पैर खोल दीजिए। सानवी बोली, अच्छा तो तुम्हें लगता है मैं ऐसा कुछ भी करने वाली हूँ? तो बिल्कुल नहीं, अभी तो मैं तुम्हारी ये हालत सोशल मीडिया पर डालूंगी जिससे तुम और वायरल हो जाओ और बाहर मीडिया का पूरा हुजूम इकट्ठा हो जाए और तुम और भी फेमस हो जाओ। तो अब बताओ कैसा लगा मेरा आइडिया? अगस्त्य बोला, हम्म, और जो तुमने मुझे सीपीआर दिया उसका भी फ़ोटो है मेरे पास, कहो तो उसे भी सोशल मीडिया पर डाल दूँ, सोचो उसके बाद क्या होगा। सानवी उसे देखती रही, फिर कुछ सेकंड बाद बोली, मेरे बारे में ज़्यादा चिंता मत करो, मैं फेमस हो गई तो ज़्यादा से ज़्यादा मेरी शादी होगी, लेकिन उन्हें ये पता चला कि वो तुम थे तो तुम अपनी जान से ज़रूर जाओगे, तो जो भी करना है सोच समझ कर, अगर अपनी जान प्यारी नहीं है तो करो जो मर्जी करो। वैसे वो फ़ोटो किसने क्लिक किया, तुम तो होश में थे नहीं। अगस्त्य बोला, जिसने भी किया हो मेरा तो फ़ायदा हो गया, लेकिन उसे मैं संभाल कर रखूँगा, मुझे अपने जान से ज़्यादा अपने जान की जान प्यारी है और वो किसी और की हो ऐसा कोई काम मैं बिल्कुल नहीं करूँगा। सानवी बोली, सच में तुम्हारा दिमाग एकदम ख़राब हो गया है, इसलिए एक काम करो, सबसे पहले खुद का कोई अच्छा सा इलाज करवाओ, फिर जो मर्जी करते रहना। बोलकर बाहर जाने लगी। अगस्त्य बोला, अच्छा ठीक है, जाने वाले की आखिरी इच्छा तो पूरी कर दो, I love you तो बोल दो यार। सानवी उसे घूरते हुए अब बाहर निकल गई। दरवाज़ा खोला तो ऋचा जल्दी से उसके पास आते हुए बोली, सानवी वो अगस्त्य? सानवी ने बोला, खा लिया है उसने, जाओ देख लो, अब जो भी हो मुझे परेशान बिल्कुल मत करना, I am not interested this and that, बोलकर जाने लगी। अनामिका जल्दी से उसके पास आते हुए बोली, thank you बेटा मेरी बात मानने के लिए, thank you, thank you so much. Sanvi बोली, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन आगे से मुझसे नहीं हो पाएगा, प्लीज़ आप उसे समझाइए, वो या तो भूल जाए सब कुछ, वरना मुझे भी नहीं पता कि इन सब का अंजाम क्या होगा, लेकिन जो भी होगा अच्छा तो बिल्कुल नहीं होगा, बोलकर बाहर निकल गई। ऋचा अंदर आई तो अगस्त्य के हाथ पैर बंधे थे, जिसे देखकर उसे हंसी आ गई। तब तक अनामिका, अधिराज, अनुभव और शिवानी अंदर आए। उसकी ऐसी हालत देखी तो किसी को कुछ समझ ही नहीं आया। तब तक परिधि भी अंदर आ गई।
उसने अगस्त्य को देखा तो उसके पास आते हुए बोली, अगस्त्य ये सब किसने किया? और जल्दी से उसका हाथ पैर खोलते हुए बोली, तो तो तुम तुम ठीक तो हो ना? फिर ऋचा को देखते हुए बोली, ऋचा प्लीज़ देखो इसे, ये ठीक तो है ना, कहीं कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? नहीं तो हम इसे आगे दिल्ली लेकर चलते हैं, नहीं तो कहीं और भी। ऋचा बोली, अब ठीक है वो, तुम ज़्यादा परेशान मत हो और वो जल्दी ठीक हो जाएगा, उसको अब उसका डोज मिल चुका है। कुछ देर बाद बारी बारी से सब लोग मिलकर बाहर चले गए। लास्ट में शिवानी उसके पास आते हुए बोली, क्या बात है देवर जी, मतलब गजब, वैसे आग चुना है आपने अपने लिए और आपके साथ साथ बाकी सबको भी खाक बनाने का हुनर है, तो तैयार रहिए जलने के लिए, और थोड़ा बहुत इधर उधर हुआ तो पूरी तरह जलाने के लिए। अगस्त्य से बोला, आपको पसंद है? शिवानी बोली, जी बिल्कुल, लेकिन पापा के साथ पहली मुलाकात कुछ खास नहीं रही, तो आगे से संभाल लीजिएगा। अगस्त्य से बोला, वो सब मुझ पर छोड़ दीजिए, आपने पास कर दिया मतलब सब कुछ पास हो चुका है। शिवानी बोली, ओके, अब अपना ध्यान रखिएगा, हम सब बाद में आते हैं, बोलकर बाहर चली गई। ऋचा के कहने पर सब लोग घर चले गए। अगस्त्य भी बाकी सबसे मिलकर सबको जाने को बोला तो सभी अपने अपने घर चले गए। आधे घंटे बाद अगस्त्य के रूम में अब बस ऋचा, कुणाल और अगस्त्य ही बचे थे। कुणाल बोला, वैसे क्या लड़की है यार, मतलब भाई तुझे मरने से बचा ही लिया। ऋचा बोली, इसके लिए तो परफेक्ट है, लेकिन इतना आसान भी नहीं होने वाला है सब कुछ, तो उसके बारे में सोचना छोड़ दो, क्योंकि उसके घर वाले काफ़ी खतरनाक हैं और ताऊ जी तो स्पेशली काफ़ी गुंडे पाल रखे हैं उसने। इस बार सानवी ने बचा लिया, इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि हर बार वो बचा ले, तो ऐसे खतरा मोल लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। कुणाल बोला, हम्म ये भी सही है, अगस्त्य तुम उसे भूल जाओ, वो तुम्हें बिल्कुल नहीं मिल सकती। अगस्त्य से बोला, इतना सब कुछ उसे भूलने के लिए तो बिल्कुल नहीं किया है, तो सोचना भी मत कि उसे मैं भूल जाऊंगा, उसे सिर्फ मेरा होना है, इसके लिए अगर दो चार बार और मार खा जाऊं तो भी चलेगा। कुणाल बोला, मतलब क्या है तुम्हारा? अगस्त्य से उठते हुए बोला, अभी ना तो मैं तुम्हें कुछ बता सकता हूँ और ना ही तुम कुछ समझोगे, इसलिए अब बस कुछ भी करके ये सोचो वो दोबारा मुझसे मिलने कैसे आएगी। अगर सोच सकते हो तो सोचो, वरना जाओ अपने पेशेंट देखो, वो काम भी मैं खुद ही कर लूँगा। कुणाल उसे देखते हुए बोला, तुम तो अभी एकदम ठीक हो यार, और यहाँ हम सब लोग तुम्हारे लिए इतना परेशान हैं, इसका मतलब तुमने उसे झूठ बोला और ये सब बेहोशी वो क्या था? अगस्त्य से स्माइल करते हुए बोला, मैं कौन हूँ? कुणाल बोला, भाई ये कौन सा क्वेश्चन है, तू तू है और कौन है? अगस्त्य बोला, नहीं मैं अगस्त्य रावत हूँ, अगस्त्य रावत सन ऑफ अधिराज रावत, और मैं आज तक कभी नहीं हारा, I am number one all time, तो आज तो फिर भी ये कुछ नहीं था, और कभी कभी कुछ पाने के लिए ये सब छोटे मोटे एक्सीडेंट करने पड़ते हैं, समझा? नहीं समझेगा। ऋचा ले जा इसे, मुझे कुछ काम है। ऋचा टेक रेस्ट। अगस्त्य अब ज़रूरत नहीं है, जितना करना था कर लिया, अब काम करना है। ऋचा बोली, जैसी तुम्हारी मर्जी, और कुणाल को लेकर बाहर चली गई। अगस्त्य चेंज करके पीछे के रास्ते से बाहर निकल गया।
सानवी अपने फ्लैट पर नहीं आकर कैफ़े पर चली गई और इतने दिन का सारा काम देखने लगी। कहीं कुछ दिक्कत तो नहीं है किसी को, लेकिन सब कुछ सही था। तो बस आज लग गई अपने काम में। आदर्श अपने रूम में चक्कर काटते हुए बोले, शीतल, बात समझिए, मैं भाई साहब को मना नहीं कर सकता। अगर उन्होंने सवाल किया तो मैं क्या बोलूँगा, आप ही बताइए। मतलब मुझे सच में कुछ समझ नहीं आ रहा है। और लड़के का अच्छा खासा बिजनेस है लखनऊ में, तो सानू वहीं पर मिल ले एक बार। आखिर भाई साहब ने जबान दिया है तो प्लीज़ आप बोलिए, उससे मैं नहीं बोल पाऊँगा। शीतल बोली, ठीक है, भाई साहब से बोलिए, थोड़ा वक्त दे, मैं बात करती हूँ, देखती हूँ क्या बोलती है। आदर्श थैंक यू बोलकर बाहर चले गए और शीतल सोचने लगी अब क्या करे। सानवी को गए दस दिन हो चुके थे, वो एक बार फिर से इतना बिजी हो गई थी कि पीछे का सब कुछ भूल गई। शीतल जी ने कई बार उससे बात किया, लेकिन कुछ भी कहने की उनकी जैसे हिम्मत ही नहीं हुई। नेहा भी आकर उसके साथ लग चुकी थी। उसके मम्मी पापा ने उसके लिए लड़का देखा तो उसने जैसी उनकी मर्जी बोलकर फिलहाल के लिए किनारा कर लिया। अगस्त्य भी अब ठीक था, लेकिन सानवी से इन दस दिनों में एक बार भी नहीं मिला। तो सबको लगने लगा क्या पता अब दोनों ही बात को समझ गए हों कि दोनों के रास्ते अलग हो चुके हैं। रात को आठ बजे अगस्त्य की गाड़ी सानवी के कैफ़े के बाहर रुकी। अब ये अच्छा खासा कैफ़े हो चुका था जिसमें अभी भी दस लोग लगे हुए थे। अगस्त्य ने ऊपर का प्राइवेट रूम दो घंटों के लिए बुक किया और कुछ ऑर्डर देकर ऊपर चला गया। वेटर ने उसका ऑर्डर ऊपर पहुंचाकर अपने दूसरे काम में लग गया। अगस्त्य ने खाना खाया और आंखें बंद करके वहीं सोफे पर लेट गया। रात को जब कैफ़े बंद करने का टाइम हुआ तो वेटर ने सानवी को बताया, ऊपर कोई कस्टमर दो घंटे के लिए रूम बुक किया था, लेकिन अब वो उठ ही नहीं रहा है। सानवी उठते हुए बोली, रुको चलती हूँ मैं, और उसके साथ ऊपर चली आई। वेटर सामने से हटा तो अगस्त्य आराम से सोफे पर सोया हुआ था, जैसे वो कब का सोया नहीं है। सानवी उसे देखकर चौंकते हुए खुद से बोली, ये यहाँ क्या कर रहा है? क्या इसे पता है कि ये कैफ़े मेरा है? लेकिन देखकर तो नहीं लग रहा है, लेकिन कुछ भी हो सकता है। वेटर ने देखा वो कुछ नहीं बोल रही है तो बोला, मैम क्या करना है इनका? सानवी बोली, कुछ नहीं, बाहर से दरवाज़ा लॉक कर दो, सुबह उठकर दरवाज़ा खोल देना, तब तक घर चले जाएंगे और अक्ल भी ठिकाने आ जाएगी, बोलकर बाहर चली गई। वेटर ने उसे देखा, फिर कुछ सोचते हुए अगस्त्य को उठाते हुए बोला, सर सर उठिए सर। कई बार उठाने के बाद अगस्त्य झटके से आंख खोलकर उठते हुए बोला, सॉरी सॉरी, वो पता नहीं क्यों नींद आ गई, सॉरी। वेटर बोला, कोई बात नहीं सर, कैफ़े बंद करने का समय हो चुका है, तो आप? अगस्त्य बोला, हम्म, बस एक कॉफ़ी मिल सकती है। वेटर बोला, जी सर, आप नीचे चलिए, मैं भिजवाता हूँ। अगस्त्य ओके बोल अपना फ़ोन लेकर नीचे आया और एक साइड में बैठ गया। वेटर उसे कॉफ़ी देकर चला गया। नेहा सामने केबिन से निकली तो उसकी नज़र अगस्त्य पर पड़ी।
तभी अगस्त्य ने भी उसे देखा, फिर कंफर्म करने के लिए कॉफ़ी नीचे रखकर फिर उसे उसे देखा तो नेहा उसे ही देख रही थी। अगस्त्य अब उसके पास आते हुए बोला, हेलो, तुम यहाँ इतनी रात को कॉफ़ी पीने आई हो? अकेले हो या फिर मोगम्बो के साथ? वैसे अच्छा हो अगर उसके साथ नहीं आई हो तो आओ बैठो, मैं तुम्हारा साथ दे सकता हूँ। बोल उसका हाथ पकड़कर उसे अपने सामने वाले चेयर पर बैठाते हुए बोला, वेटर एक कॉफ़ी और। फिर नेहा की तरफ देखते हुए बोला, वैसे सच में यार तुम्हारी वो खड़ूस दोस्त सच में बहुत खड़ूस है, लेकिन मैं भी क्या कर सकता हूँ, अपने दिल के हाथों मजबूर इंसान, उसके अलावा कोई दिखता ही नहीं है। जब जहाँ जिधर देखूँ वही दिखती है, यहाँ तक कि नींद में वही वही नज़र आती है, लेकिन उसे उसे तो जैसे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता है मेरे होने ना होने से। नेहा बोली, और अगर उसने तुम्हें कभी हाँ नहीं बोला तो तब क्या करोगे? कब तक इंतज़ार करने का इरादा है? अगस्त्य कॉफ़ी का आखिरी घूंट भरते हुए अब एकदम सीरियस होकर बोला, पूरी लाइफ पूरी लाइफ मैं उसका इंतज़ार करने के लिए तैयार हूँ। अगर उसने किसी और से शादी भी कर लिया तो भी मैं ये पूरी लाइफ उसके लिए कुर्बान करने के लिए तैयार हूँ। फिर सामने देखते हुए बोला, उनको चाहते रहेंगे यूं ही उम्र गुजर जाएगी, उनको चाहते रहेंगे यूं ही उम्र गुजर जाएगी, मौत आएगी और ज़िंदगी ले जाएगी। मेरे मरने पर भी बस मेरे सनम को रोने ना देना, क्योंकि उनको रोते हुए देख मेरी रूह तड़प जाएगी। नेहा उसे देखते हुए बोली, क्या बात है यार, अगर उसकी जगह मैं होती तो तुम्हें कब का हाँ बोल चुकी होती, लेकिन तुम्हारी चॉइस को पता नहीं क्या हुआ कि तुमने उसे पसंद किया जिसे तुम्हारी कोई कद्र ही नहीं है। वैसे मेरी एक सलाह मानो तो कोई अच्छी सी लड़की देखकर घर बसा लो, ये ऐसे दुखी होकर तुम मुझे बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते। अगस्त्य से बोला, तुम्हें कहीं छोड़ना है तो चलो छोड़ दो, बाकी सब तुम ऊपर वाले पर छोड़ दो, जो किस्मत में होगी वो मैं एक्सेप्ट कर लूँगा। नेहा बोली, वैसे एक सीक्रेट बताऊं? बोल उसके कान में कुछ बोली तो अगस्त्य उसे घूरते हुए बोला, वैसे मजाक अच्छा था मगर मुझे अच्छा नहीं लगा। नेहा अब कुछ नहीं बोली और अगस्त्य को जाने को बोली तो वो अब ज़बरदस्ती ना करते हुए बाहर निकल रहा था कि गेट पर सामने से आ रही सानवी से टकरा गया और दोनों बिना संभले नीचे गिर गए। सानवी बिना उसे देखे बोली, सच में आंखें नहीं है या फिर देखकर चलना नहीं आता तुम्हें, जो ऐसे अंधों की तरह घूम रहे हो? बोल उसे देखा तो सन्न रह गई और सोचने लगी, हे महादेव, कब इससे पीछा छूटेगा? क्या सानवी अगस्त्य की जिद के आगे हार जाएगी? अगस्त्य सानवी को मनाने के लिए और किस हद तक जाएगा? अगस्त्य और सानवी की फैमिली को जब इस रिश्ते के बारे में पता चलेगा तो उनका क्या रिएक्शन होगा? जानने के लिए देखते रहिए इस कहानी का अगला भाग। यह कहानी पार्ट टू पार्ट रोमांच और सस्पेंस के ऐसे लेवल पर लेकर जाएगी जिसे आप छोड़ नहीं पाएंगे और आपको बहुत पसंद आएगी। अगस्त्य और सानवी की ज़िंदगी में और कौन सा तूफान आने वाला है, जानने के लिए देखते रहिए कहानी का अगला भाग। अगर आपको कहानी अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you for watching. मिलते हैं कहानी के अगले भाग में।